हलो गाईज वेलकम बैक टो लक्की व्लोग्स और आज के व्लोग में मैं आपको ले गया हूँ एक बहुती जबरदस्त मेले में जी हाँ ये मेला लगा हुआ है देशेरा मेदान में बल्लवगड में तो आज ये देखते हैं महाँ पे बहुती खूबसूरत चीजे हैं तो आपसे पहले आपको यहा पर खाने की जीजें दिखाई देंगी देखिए गर्मा गर्म हल्वा देखते ही ऐसे लगेगा कि इसको फटाफट खा लिय जाए देखिए अंकल जी यहां पर जलेवी बना रहे हैं गरमा गरम देखते ही ऐसे लए यहां कि इसको खा लिया जाए और यहां पर और भी काफी सारी वराइटी आपको मिल जाएंगी खाने के लिए और थोड़ा और आगे जाएंगे तो आपको दिखाई देगी भेल पूरी जी हां बॉम्बे की काफी मशूर भेल पूरी यहां पर आपको खाने के लिए मिल जाएगी मेले की शान होते हैं मेले के जूले जी हां बच्चे सबसे पहले जूले ही देखते हैं कि हमारे लिए क्या क्या है यहां पे तो जी हां बच्चों के लिए काफी सारे यहां पे जूले आपको दिखाई दे जाएंगे बच्चों को लाइए अपनी फैमिली के साथ आएए और इंजॉय कीजिए बहुत अलग लग वाराइटी के आपको यहां पर बच्चों के लिए जूले दिखाई दे जाएंगे और यह है मेले की शान जीहां सबसे बड़ा जूला मेले का सबसे बड़ा जूला काफी अच्छी हाइट है इसकी जब आप इसके उपर जूलेंगे तो आपको पूरे शहर का नजारा दिखाई देगा काफी खूबसरूत लाइटिंग आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी काफी अच्छा सजा रख रहा है मेले को काफी जूला मेले काफी तो आपको यहां है पर देखने केया इसके जापको यहां है बर्फ आख मार्दाखे अबड़ ज़ी बीदी चानल दो करें चछू भेड़ अबोल ज़ी डाख Bennett ज़ी अबड़ भादाखे अबड़ ज़ी खाल आखे ज़ी ज़ी आखे आपको यहां पर लेडिस चपल भी मिल जाएंगी देख़ें यहां पर सेल लगया है काफी अच्छे दामो में आप यहां पर लेडिस चपल खरीज सकते हैं और भी बहुत सारी आइटम आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगी देखे लेडिस बैग आपको यहां पर मिल जाएंगे पर्स हैं लेडिस के लिए काफी अच्छी वराइटी है और काफी अच्छे दामों में आपको यहां पर लेडिस पर्स भी मिल जाएंगे मेले में जब आप आते हैं तो सबसे ज़्यादा जो दुकाने आपको अकर्शित करती हैं वो होती है खिलोनों की जी हाँ बच्चों के लिए खिलोने यहां पर काफी अच्छी वराइटी में मिल जाएंगे और अगर आप थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो देखे यहां पर एक डांस के लिए एक अलग से जगा बना रखी है यहां भी काफी लोग इंजॉय करने आते हैं और फोटोग्रफी के लिए देखिए यहां पर एक स्टूडियो बना हुआ है आप वहां पर आएं और अपनी मन पसंद की फोटो किचवाएं देखे टैटू जो है आज कल काफी ट्रेंडिंग में है यह काफी पुराने समय से चलता हुआ आ रहा है तो देखे जब मेले लगते थे तो मेले में लोग टैटू बनवाते थे तो किस तरीके से टैटू बनाए जाते थे लेकिन आज किल काफी तरीका बदल गया है टैटू बनाने का आटो वाइस कैसी लगी आपको ये मेले की वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना मुले क्योंकि यापे धेर करी आपको ऐसी और भी वीडियो टेखने को मिलेगी थैंक्यू